एटा ज़िले में एक नगर है अवागढ़। यहाँ क्षत्रिय वंश के जादोन शासकों का 108 एकड़ का प्राचीन किला आज भी खड़ा है। 1206 ई में एक छोटे से माउंट पर इस शानदार किले का निर्माण किया गया था। प्रोफेसर सुभाष वर्मा जी से हमने इस किले के बारे में बात की तो उन्होंने बताया।
अवागढ़ का इतिहास वैसे तो काफ़ी पुराना बताया जाता है। कहते हैं कि बारहवीं शताब्दी में करौली राजस्थान क्षेत्र से आकर के एक क्षत्रिय वंश ने यहाँ पर एक भव्य किला बनवाया था। बारहवीं शताब्दी में सत्रह सौ एक के आसपास जिसे मुगल मराठा काल कहते हैं, उसमें यहाँ पर इस राजवंश की स्थापना की। ये राजा बलवंत सिंह जी ने इस क्षेत्र में एजुकेशन के लिए बहुत काम किया, कई कॉलेज बनवाए, इसमें आरबीएस कॉलेज आगरा का नाम आता है, बिचपुरी कैंपस का नाम आता है। काफ़ी इस राज परिवार का योगदान रहा है।
सुरक्षा की दृष्टि से किले के चारों ओर एक हजार फीट गहरी खाई बनवाई गई थी। इसमें दलदल व बरसाती पानी भरा रहता था। इसमें जंगली जानवरों का वास भी रहता था, जिसकी वजह से मुगल व अंग्रेज इस किले पर आक्रमण नहीं कर पाए। ये आज भी काफी अच्छी हालत में है। इसका कारण है कि राजा साहब के परिवारी जन इसमें रहते हैं। अवागढ़ का ऐतिहासिक किला वर्ष अठारह सौ सत्तावन के बाद स्वतंत्रता संग्राम की लड़ाई का केंद्र बिंदु बना रहा। अवागढ़ की राजशाही का इतिहास सन 1831 से देखने को मिलता है, लेकिन अठारह सौ सत्तावन के बाद ये किला क्रांतिकारी गतिविधियों में तब्दील हो गया। किले में महात्मा गांधी का कई बार आना हुआ। अठारह सौ बानवे में राजा बलवंत अवागढ़ के राजा बने। उन्होंने अपना साम्राज्य और जमींदारी आगरा, अलीगढ़ और मथुरा जिलों तक फैलाया। किले को राजा बलवंत सिंह के नाम से भी पुकारा जाता है। इन्होंने शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कई स्कूल कॉलेज खुलवाए, जिसमें आगरा का राजा बलवंत सिंह राजपूत कॉलेज शामिल है। राजा साहब ने रविंद्रनाथ टैगोर के शांति निकेतन में काफी सहयोग दिया था। मदन मोहन मालवीय के साथ मिलकर काफी काम किया व बनारस हिंदू कॉलेज बनवाने में धन से मदद भी की। दो क्षेत्र में इसकी गिनती भारत में सबसे धनाढ्य किलों में होती थी। आवागढ़ स्टेट का सबसे बड़ा योगदान यही है कि इस स्टेट ने भारत की आज़ादी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया।